हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि AAPKI KON SI WISH PURI HONE WALI HAI, ठीक है, बहुत ही जल्द। सो, इस टॉपिक पे हम लोग रीडिंग करने वाले हैं कि देखेंगे कि कौन सी विश आपकी पूरी होगी और क्या है वो विश <laughs> है ना। तो ये हम आज की इस रीडिंग में देखने वाले हैं, ठीक। और हमेशा की तरह जनरल रीडिंग रहने वाली है। सो आप लोग आराम से देखो, जो चीज़ें रेजोनेट कर रही है उसको आप लोग लो, ठीक है। जो रेजोनेट नहीं कर रही है दूसरों के लिए छोड़ दीजिए, है ना। तो चलिए फिर रीडिंग स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि आपकी कौन सी विश पूरी होने वाली है बहुत ही जल्द, ठीक है। So please universe guide me. इससे हम आपके पहले करंट सिचुएशन को देखेंगे, ठीक है, और उसके बाद हम देखेंगे कि आपकी विश कौन सी पूरी होने वाली है, ठीक। तो चलो please universe guide me, please guide me. जिनको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग लेनी है व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दे दी जाएंगी। और पर्सनल रीडिंग फ्री रीडिंग नहीं होती है, ये एक पेड रीडिंग होती है, ठीक है। Please guide me, please guide me, please guide me. Page of swords, okay, पहला कार्ड है पेज ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड, ठीक है। Please guide me. King of cups, okay. Strength, okay. Page of pentacles, four of cups, okay. So arrange कर दे रही हूँ मैं पहले कार्ड, ठीक है, ताकि कार्ड आपको अच्छे से दिखे। और है मेरे पास एट ऑफ सॉर्ड्स, ठीक है। यहाँ पे है मेरे पास six of cups, okay, seven of cups, six of swords, और है मेरे पास द चैरियट, ठीक है। तो यहाँ पे इतने कार्ड्स हैं हमारे पास। अब चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे कार्ड्स की एनर्जी के अनुसार मुझे क्या दिख रहा है, यहाँ आ, मैं आपको साइन पहले बता दे, देती हूँ। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है हमारे पास, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है, ठीक है। और, और यहाँ पे जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, ठीक है। यहाँ पे फायर अभी नहीं है मेरे पास, ठीक है। तो चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे कार्ड्स की एनर्जी के अनुसार मुझे यही दिख रहा है कि आप लोग यहाँ पे एट ऑफ सॉर्ड्स है, बहुत सारे लोग अभी अपने आप को किसी ऐसे सिचुएशन में घिरे हुए हैं, वहाँ से निकलना मुश्किल है, ठीक है। कोई भी आपकी सिचुएशन है, कोई लव लाइफ को लेकर के परेशान है, कोई अपने करियर को लेकर के परेशान है, कोई अपने लाइफ पार्टनर को लेकर के परेशान है, मतलब कि यहाँ पे परेशानी मुझे दिख रही है, जिससे आपका ये दिख रहा है कि आप अपने आप को ब्लेम कर रहे हो, अपने आप को ही रिग्रेट फील कर रहे हो, है ना। एक कहते हैं ना कि उस एनर्जी से आप बाहर नहीं निकल पा रहे हो, ऐसी एनर्जी में हैं आप, ठीक है। सो ये है। और यहाँ पे ऐसा लगता है जैसे कि कोई बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपने खो दी है, कुछ ऐसा चांस कहें तो ऐसा चांस आपने खो दिया है जो कि बहुत ही ज़्यादा आपके करियर के लिए या फिर आपके लव लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। सो, यहाँ पे देखा जाए तो आप लोग बहुत ज़्यादा उदास, बहुत ज़्यादा परेशान मुझे नज़र आ रहे हो, ठीक है। कुछ लोगों का मुझे यही दिख रहा है कि आप अपने पर्सन का वेट करते करते परेशान हो गए हो, ठीक है, लेकिन उनकी तरफ से अभी आपको कोई कॉल, कोई मैसेज नहीं आ रहा है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे तकलीफ़ हो रही है, है ना। ठीक, आप वैसे ही आप अपने जॉब के लिए, करियर के लिए भी परेशान हो, शायद आप ट्राई कर रहे हो और कोई बहुत ही अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी आपको मिली थी लेकिन आपने उसको मिस कर दी, ठीक है। सो कुछ लोगों का मुझे ये भी नज़र आ रहा है। और यहाँ पे आ, कुछ लोग यहाँ अपने आप को आ, जो है आप अपने आप को मैनिफेस्ट कर रहे हो, अपने पर्सन को मैनिफेस्ट कर रहे हो, अपनी जॉब को मैनिफेस्ट कर रहे हो। तो यहाँ पे मुझे कुछ इस टाइप की भी एनर्जी दिख रही है जहाँ पे मैनिफेस्टेशन चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे मुझे ये दिखता है कि स्ट्रेंथ का भी कार्ड है मेरे पास, तो यहाँ एक तरीके से देखा जाए तो आपने अपने आप को, आपने अपने आप में चीज़ों को कंट्रोल करना सीखा है, सो आप चीज़ों को कंट्रोल भी कर रहे हो। बहुत सारे लोग अपने सिचुएशन को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत हद तक आपने सीखा है किसी दूसरे पर्सन से या फिर अपने फैमिली मेम्बर से, किसी न किसी से आपने, आपको जो स्ट्रेंथ मिली है ना, ये आपने गेन की है, ठीक है। और बहुत अच्छे से किसको कैसे कंट्रोल करना है ये आप जानते हो, ठीक। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपकी जो सिचुएशन है यहाँ पे आप अपने बुरे हालातों को सही करते हुए, मतलब कि पॉजिटिव रहते हुए आप चाहते हो कि हाँ मैं सही कर लूँ, ठीक है। सो इस टाइप की भी एनर्जी है। और यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स, बहुत सारे लोग यहाँ पे मासूम हैं, एकदम से कहते हैं ना कि साफ दिल के पर्सन है ना, प्योर हार्ट के पर्सन हैं आप लोग। और यहाँ पे नज़र आता है कि आपके जो कार्ड्स हैं उसके अनुसार से यहाँ पे आप आप अपने करियर में कोई नया बदलाव चाहते हो, ठीक है। बहुत सारे लोग अपने करियर में नया बदलाव चाहते हैं, अपने बिजनेस, अपने जॉब में यहाँ पे ग्रोथ चाहते हैं, ठीक है, न्यू बिगनिंग चाहते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे ये दिख रहा है कि बहुत सारे लोग यहाँ पे मैजिक का, या बहुत सारे लोग अपने जो सिंगल्स हैं अपने लाइफ में अपने पार्टनर का वेट कर रहे हैं, मतलब कि कोई न्यू कनेक्शन उनको चाहिए, है ना।
जो भी उनका ब्रेकअप हुआ है, तो उस उस पर्सन का कुछ लोग वेट नहीं कर रहे हैं, कुछ लोग न्यू पर्सन चाहते हैं, कुछ लोग अपने पर्सन का ही वेट कर रहे हैं जो कि उनके साथ पहले भी रिलेशन में रह चुके हैं, उसी पर्सन का कुछ लोग यहाँ पे वेट कर रहे हैं, न्यू बिगनिंग का यहाँ पे वेट कर रहे हैं। कुछ लोग यहाँ पे अपने स्किल्स अप, और ट्रेनिंग का मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि हाँ अपने निखार रहे हैं, ट्रेनिंग करके यहाँ पे कुछ और अच्छा करना चाहते हैं। सो विश कर रहे हैं कि हाँ हमारे जो है फाइनेंशियल ग्रोथ जो है ना बहुत अच्छी हो। सो यहाँ पे देखा जाए तो कुछ लोग यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी एनर्जी मतलब कि फाइनेंस के ज़रिए, फाइनेंस से रिलेटेड यहाँ पे वर्क कर रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पे क्लियर कार्ड्स हैं, ठीक। और और मेरे पास यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स भी है, पेज ऑफ सॉर्ट्स का भी कार्ड है, जो कि मुझे बताता है कि आपके जो आपके जो सपने हैं ना, ठीक है, आपके जो सपने हैं बहुत ही ज़्यादा आप पॉजिटिव पर्सन हो, ठीक है, और बहुत क्यूरियोसिटी रहती है आपके अंदर, ठीक है ना। और <laughs> यहाँ पे मुझे ये दिखता है कि आप लोग कुछ नया सीखना चाहते हो, कुछ नया करना चाहते हो अपनी ज़िंदगी में, वो रिपीट करने वाला सिचुएशन आपके अंदर नहीं है, ठीक है। वो वो वाली एक होता है ना कि हाँ आ, एक ही चीज़ को हम बार बार कर रहे हैं, बार बार कर रहे हैं, है ना, तो वो वाली सिचुएशन नहीं है आपके साथ। और यहाँ पे आ, मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग यहाँ पे और स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, स्टूडेंट्स हैं जो कि तैयारी कर रहे हैं अभी, है ना, इनका एग्ज़ाम आने वाला है और बहुत ज़्यादा टेंशन है, आप लोग मैनिफेस्ट कर रहे हो अपने जॉब को, अपने करियर को, है ना। तो यहाँ पे कुछ इस टाइप की भी एनर्जी है और विश मांग रहे हो कि हाँ हमारी ये विश पूरी हो जाए, है ना। कुछ लोग अपने पर्सन के लिए विश मांग रहे हैं, कुछ लोग अपने जॉब के लिए, करियर के लिए विश मांग रहे हैं, कुछ लोगों को अपने फ्रेंड, देखो यहाँ पे क्या है कि अपने सोलमेट का बहुत सारे लोग इंतज़ार कर रहे हैं और सोलमेट के लिए मैनिफेस्टेशन चल रहा है, सोलमेट से मिलने के लिए आप लोग मैनिफेस्ट कर रहे हो, ठीक है ना। बहुत सारे लोगों की एनर्जी यही दिखती है कि आप लोग सोलमेट को मैनिफेस्ट कर रहे हो, ठीक है। आपको आपकी लाइफ में आपका सोलमेट चाहिए और आप चाहते हो उनसे ही शादी करना, अपने सोलमेट से ही शादी करना। बहुत सारे लोग अपनी पुरानी यादों को छोड़ करके आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ पे रिलीज़ कर रहे हैं, जो कि मुझे बता रहा है कार्ड्स, ठीक है ना। देखो कुछ कुछ ऐसे भी कार्ड्स हैं जो कि बताते हैं कि देखो पीछे की यादें को छोड़ करके, ठीक है ना, आप एक नई लाइफ की विश मांग रहे हो, ठीक है। यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि कहीं आप और शिफ्ट होने के बारे में सोच रहे हो, ये आपकी विश है, आपका घर हो, आपकी एक गाड़ी हो, है ना, इस टाइप की भी विश मुझे नज़र आ रही है, ठीक है ना। और यहाँ पे मुझे ये नज़र आता है कि बहुत सारे लोग अपनी स्पिरिचुअल जर्नी की तरफ भी आगे बढ़ने के लिए विश मांग रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे अवेकनिंग इनको ज़रूरत है। आपको लगता है कि मुझे अवेकनिंग चाहिए, मुझे अवेकनिंग मेरी अभी बाकी है, है ना। तो आपकी एक विश है कि मैं जल्दी से जो है ना अपने ट्विन फ्लेम या सोलमेट से मिलूँ। यहाँ पे कुछ लोगों की एनर्जी मुझे ये नज़र आ रही है कि आपको ट्विन फ्लेम सोलमेट की एनर्जी से यहाँ पे कुछ रिलेट करता हुआ मुझे नज़र आ रहा है कि हाँ आप लोगों की ये एक विश है, है ना, कि आपकी ज़िंदगी में अगर आए तो आपका सोलमेट ही आए या फिर ट्विन फ्लेम ही आए। लेकिन यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके पास शायद कुछ चॉइसेस हैं जिसको लेकर के आप काफ़ी कंफ्यूज हो रहे हो और आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि हाँ आपको क्या करना है, है ना। एक तरीके से देखा जाए तो आपकी लव लाइफ में भी आपके पास चॉइसेस है, मतलब कि आ, आपके फैमिली वाले किसी के यहाँ मतलब कि एक रिश्ता देखते हैं ना कि हाँ शादी करनी है तो कहीं ना कहीं तो करनी होगी ना, तो उसके लिए रिश्ते देखे जाते हैं। तो यहाँ पे मुझे वही नज़र आ रहा है कि आपके लिए कहीं रिश्ता देखा जा रहा है और आप कंफ्यूज हो रहे हो, ठीक है। या फिर आपके पास जॉब है, अपॉर्चुनिटी है, लेकिन उससे भी ज़्यादा अच्छी आपको ऑफ़र की जा रही है। तो यहाँ पे जो है ना आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं और आप उसके बारे में सोच रहे हो अच्छे से कि हाँ मुझे क्या करना चाहिए, कौन सा मेरे लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। कहीं ना कहीं आपको चैलेंजिंग लगता है कि हाँ जो जो अपॉर्चुनिटी मेरे पास आई है काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग है और इसको मैं कैसे डील कर पाऊँगा। सो यहाँ पे देखा जाए तो आप जो है ना यहाँ पे विश मांग रहे हो, आपकी लाइफ में कुछ अच्छा चाहिए आपको, ठीक है। आज सबसे पहले तो मुझे यही दिख रहा है कि आपको अपना लव पार्टनर चाहिए, कुछ लोगों का कुछ लोगों का अपना घर चाहिए, कुछ लोगों को अपनी गाड़ी चाहिए, कुछ लोगों को जॉब चाहिए अच्छी खासी, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये है। चलो अब देखते हैं कि आपकी ये विश फुलफिल होगी कि नहीं होगी। क्या wish, please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं इनकी कौन सी विश पूरी होने वाली है, प्लीज़ गाइड मी। इन सारे विशेष में से देखेंगे कि हाँ कौन सी विश पूरी होने वाली है। <laughs> ओके, सो फर्स्ट कार्ड यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट एंड डिफेयर का कार्ड है, ठीक है। प्लीज़ गाइड मी। बहुत सारे लोग यहाँ पे डर भी रहे हैं, है ना, अपनी लाइफ में आगे बढ़ने से पहले बहुत सारे लोग डर भी रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे थ्रॉट चक्रा है, ठीक है। Number five, number five, वाह। सो हो सकता है कि नंबर फाइव आप लोगों के लिए कुछ स्पेशल हो। नंबर फाइव आपका डेट ऑफ बर्थ हो या फिर मई का महीना आपके लिए बहुत स्पेशल हो। Number six memories of love, वाह, ठीक है। और कार्ड्स निकालते हैं, please guide me. Okay, solar plexus chakra, ठीक है। लास्ट कार्ड मैं निकालूंगी, ठीक है। Please guide me. Suffering in silence, okay. तो यहाँ पे आ, देखो कार्ड मैं अरेंज कर रही हूँ थोड़ा, ठीक है। ओके चलो अब दिख रहे हैं ना कार्ड्स। हम्म तो यहाँ पे कार्ड्स मुझे बता रहे हैं कि आपके पर्सन आपके पर्सन या फिर आप आप यहाँ पे कुछ चीज़ों को लेकर के काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, मतलब कि बहुत ज़्यादा आपको ऐसा लगता है ना जैसे कि आप आ, उस चीज़ से भागना की कोशिश कर रहे हो, एकदम से भाग रहे हो, है ना। यहाँ पे कार्ड्स मुझे यही बताते हैं कि एकदम कहते हैं ना कि आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, है ना। तो यहाँ पे आपने जो विश मांगी है उसके लिए आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है और आप खुद ही इस विश को कंफ्यूज कर रहे हो, मतलब कि आप विश भी मांग रहे हो और फिर सोच रहे हो कि नहीं नहीं होगा, नहीं फुलफिल नहीं होगा, है ना। तो इस टाइप की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये बंद करो, ठीक है। यहाँ पे आपकी विश पूरी होगी, आप पूरी तरह से जो है ना अपना पूरा बेस्ट दो, ठीक है। और यहाँ पे देखो अपने आप को ब्लेम करने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे कार्ड्स क्लियर बताते हैं कि निगेटिविटी को निगेटिव एनर्जी करोगे, मतलब कि क्रिएट करोगे तो निगेटिव ही रिजल्ट आपको मिलेगा, ठीक है। पॉजिटिव क्रिएट करोगे तो पॉजिटिव ही रिजल्ट मिलेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं कि आपकी जो आपकी जो ये सिचुएशन है, आपको आपकी विश पूरी करने के लिए आपको सिखा रही है कि हाँ ऐसे नहीं ऐसे करते हैं, ठीक है ना। तो आप विश मांगो और सब कुछ यूनिवर्स को सरेंडर कर दो कि जो होगा आप के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। सो, यहाँ पे विश मुझे फुलफिल होती हुई नज़र आ रही है, लेकिन बहुत मुश्किलों के बाद, ठीक है ना। तो चाहे आपकी, मुझे लगता है कि आपकी लव लाइफ को लेकर के आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो, है ना, कोई डिसीज़न नहीं ले पा रहे हो, कभी मन करता है कि मूव ऑन कर जाएं, कभी मन करता है कि नहीं रुक जाते हैं, है ना। तो यहाँ पे कुछ ऐसी एनर्जी भी दिख रही है। कुछ लोग अपने जॉब को, करियर को लेकर के परेशान चल रहे थे, तो यहाँ पे जो है ना काफ़ी मुश्किलों के बाद आपको आपकी विश फुलफिल होगी, ठीक है। यहाँ पे थ्रॉट चक्रा का कार्ड है, यहाँ पे चक्रास पे भी बहुत सारे लोग वर्क कर रहे हैं, ठीक है। लाइट ब्लू कलर का है यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है। और आ, मुझे लगता है कि आप बहुत सारे लोगों के कलर जो है ना यहाँ पे जिनका थ्रॉट चक्रा ओपन है उनका ब्लू कलर फेवरेट है, ठीक है। और यहाँ पे मुझे दिखा रहा है कि आप आ, किसी से बात करने की विश मांग रहे हो, किसी से क्या बात करने की, मतलब कहा जाए तो आप अपने पर्सन से बात करने के लिए एक विश मांग रहे हो, तो यहाँ पे वो विश आपकी पूरी होने वाली है, ठीक है। आप बहुत ही अच्छे एक आर्टिस्ट हैं, स्पीकर हैं, राइटर हैं, सिंगर हैं, है ना। इस टाइप की एनर्जी मुझे दिख रही है कि आपको सिंगिंग करना बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक। और यहीं पे एनर्जी मुझे यही दिखा रही है कि आप चैंटिंग भी करते हो। यहाँ पे मुझे लगता है ना कि बहुत सारे व्यूवर्स अपनी विश को फुलफ़िल करने के लिए चैंटिंग का भी यूज़ करते हैं, मतलब मैनिफेस्ट चैंटिंग ये सब होता है ना, तो वो सारे यूज़ भी हो रहे हैं। तो यहाँ पे जो भी चैंटिंग कर रहे हो वो विश आपकी पूरी होगी, जो भी विश आप मांग रहे हो, ठीक है। चाहे आपके पर्सन से रिलेटेड हो, चाहे आपके करियर से रिलेटेड हो, चाहे आपकी फैमिली, चाहे हेल्थ, है ना, जो भी आपकी विश है वो फुलफिल होगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये है memories of love number six, number six है गाइज। नंबर सिक्स का मतलब क्या होता है?
देखो यहाँ पे नंबर सिक्स जो है ना, यहाँ पे मुझे बता रहा है, देखो डेट ऑफ बर्थ हो सकता है आपका या फिर आपके पर्सन का, या फिर जो विश से रिलेटेड है, आपने बहुत सारे लोग चैंटिंग भी करते हैं तो चैंटिंग में नंबर सिक्स भी कहीं ना कहीं आपको नंबर सिक्स दिख रहा होगा, है ना। चाहे आपको एंजल गाइडेंस में दिखे या फिर एंजल नंबर दिखे, है ना, तो कुछ नंबर सिक्स का रिलेटेड मुझे यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे दिख रहा है कि आप शायद अपने पास्ट कनेक्शन को, अपने लव को याद कर रहे हो और उनके लिए ही विश मांग रहे हो, ठीक है। अपने लव लाइफ को लेकर के काफ़ी विश मांग रहे हो, लव पार्टनर को लेकर के विश मांग रहे हो, यहाँ पे रियूनियन के लिए विश मांग रहे हो। तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि हाँ वो विश आपकी पूरी होगी, ठीक है। आप आ, उन यादों को भुला नहीं पा रहे हो जो यादें आपके साथ आ, जो है ना हैं, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर सिक्स जो है यहाँ पे रिलेट करता है सपोर्ट को, डेडिकेशन को, यूनिटी को, जो कि मुझे बता रहा है कि हाँ यहाँ पे बैलेंस भी बनाने के लिए विश मांगी जा रही है आपकी, ठीक है। आप विश मांग रहे हो कि आपकी लाइफ में बैलेंस आए, जल्द से जल्द बैलेंस बने आपकी ज़िंदगी में, है ना। तो ये आपकी विश फुलफिल होगी, यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है। बैलेंस बनाना चाहते हो अपने पर्सन्स के साथ, आराम से बनेगा, ठीक है। कुछ लोगों का जो है ना फेवरेट कलर येलो है, ठीक है। और यहाँ पे आ, मुझे ये दिखता है नंबर थ्री का कार्ड है, ठीक है। तो फिर नंबर थ्री को रिलेट कर लेना अपने डेट ऑफ बर्थ, अपने पर्सन के डेट ऑफ बर्थ से, ठीक है। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने कहा कि कुछ लोग यहाँ पे अपने चेंजेस करने वाले हैं, ठीक है, यानी कि ट्रैवल है ना, ट्रैवल करने का कुछ लोगों का विश है कि हाँ हम यहाँ घूमने जाएं, वहाँ घूमने जाएं, पूरी दुनिया को घूमने का विश यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि विश है आपकी। तो यहाँ मुझे यही नज़र आ रहा है कि आपकी ये विश भी पूरी होगी। बहुत सारे लोग यहाँ पे आ, अपने सोलर प्लेक्सस चक्रा पे वर्क कर रहे हैं, इसके लिए योगा कर रहे हैं, डांस, है ना। यहाँ पे बहुत सारे आ, कलर के साथ जो है ना यहाँ पे आ, आप लोग पेंटिंग करना हो सकता है कि पसंद है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मुझे कलर्स दिख रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे यही नज़र आ रहा है कि आप एक विश मांग रहे हो अपने अपनी हीलिंग करने के लिए, ठीक है, अपने फीलिंग्स, अपने इमोशंस को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। आपके अंदर पावर भी आ रही है, आपको कॉन्फिडेंस भी आ रहा है, है ना, कि हाँ मैं कर लूँगा। अगर किसी चीज़ को आ, करना है तो आपके अंदर वो पावर आ रही है, वो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ रही है। सो आपकी विश फुल फिल होने वाली है, जो भी आपने विश मांगी है, जो भी अपनी ज़िंदगी में, ठीक है, वो विश आपकी फुलफिल होगी अगर आप इस पावर के साथ रहें तो, ठीक है। यहाँ पे साइलेंस का कार्ड है, तो यहाँ पे कार्ड्स बताते हैं कि देखो बहुत सारे व्यूवर्स जो हैं काफ़ी दर्द, काफ़ी तकलीफ़ आप लोगों ने झेली है, है ना। तो यहाँ पे यही है कि बहुत ही शांत रह कर के चीज़ों को सॉल्व किया गया है, ठीक है। और यहाँ पे मुझे वही नज़र आता है कि आप, आपकी जो विश है ना, ये शांत रख कर रख कर के आपने जो सहा है, जो बर्दाश्त किया है, ठीक है, उसका रिज़ल्ट आपको मिलेगा। जो आपको ज़िंदगी में आपके चाहिए आ, वो आपको मिलेगा। देखो यहाँ पे क्या है ना कि आपका माइंड जॉब के लिए मुझे ज़्यादा दिख रहा है कि जॉब और कोई सपना है आपका जिसको आपको पूरा करना है, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें जो है ना मुझे नज़र आ रही हैं कि हाँ वो पूरी होंगी, ठीक है। क्योंकि आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहे हो कि पता नहीं वो सपना पूरा होगा नहीं होगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, है ना। तो यहाँ पे लव लाइफ को भी लेकर के काफ़ी ज़्यादा परेशान चल रहे हो और अपनी पर्सनल लाइफ जॉब के लिए भी बहुत ज़्यादा परेशान चल रहे हैं कुछ लोग, ठीक है ना। तो यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है। चलो और और कार्ड्स देखते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। मैं शायद बहुत जल्दी जल्दी बोल रही हूँ। <laughs> Please guide me. Hmm travelling lightly, okay. Travel, बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में ट्रैवल करने का सपना है। Wise leader, okay, joy and delight, okay, transformation, wow. <laughs> तो यहाँ पे आपकी ज़िंदगी में चेंजेस आने वाले हैं। कार्ड्स बताते हैं कि आप जो है, हो सकता है कि आपको कहीं ट्रैवल करना था, आउट ऑफ कंट्री जाना था, जो कि आप जा नहीं पा रहे थे और आपकी विश थी। सो आपको आपकी ये विश फिर फुलफ़िल हो रही है कि हाँ आप अपनी ज़िंदगी में एक नए रास्ते पे जाओगे और कहें तो आप उस कंट्री, उस स्टेट को जाओगे घूमने के लिए, अगर कहीं घूमने जाने की विश आपने मांगी थी तो, ठीक है ना। यहाँ पे क्योंकि न्यू बिगनिंग मुझे नज़र आ रही है, वाइज लीडर का कार्ड है, मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों का को विश है आ, कि आप एक लीडर बनो। आप जो है यहाँ पे मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड हैं लीडर बनने में। देखो लीडर बनने का ये मतलब नहीं है कि पॉलिटिशियन ही, ठीक है ना। यहाँ पे हर एक वर्क में एक लीडर चाहिए होता है। जैसे कि हमारे स्कूल में होता था, हम अपने स्कूल में मॉनिटर होते थे ना, तो वो हम एक लीडर होते थे, ठीक है। सो उसी टाइप की एनर्जी बहुत सारे लोग यहाँ पे मैनिफेस्ट करें कि हम इस टीम का लीडर बने और हम इस टीम को लीड करें, है ना। तो ये विश भी जो जिस जिसकी है वो पूरी होने वाली है। जॉय एंड डिलाइट, यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि देखो आप आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ आने ही वाली हैं, ठीक है, खुशियाँ आने वाली हैं, आपकी जो भी विश है वो फुलफ़िल होगी, जो भी आपने विश मांगी है वो फुलफ़िल फुलफ़िल होगी, ठीक है ना। आप अपना दिल अपना जो है ना यहाँ पे बहुत पॉजिटिव रहो। यहाँ पे क्योंकि कार्ड्स बताते हैं कि हाँ यहाँ पे चेंजेस होने वाले हैं, ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है जो कि मुझे बता रहा है कि ये एक न्यू बिगनिंग होगी आपकी लाइफ में, लाइफ चेंजर है ये, ठीक है ना। लाइफ चेंजिंग का टाइम आ चुका है। सो यहाँ पे कार्ड्स बताते हैं कि अब आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ोगे, ठीक है, आपकी हर एक विश फुलफिल होगी, ठीक है। सो यहाँ पे यही दिख रहा है मुझे। बहुत सारे लोग अपने पार्टनर का वेट कर रहे थे, तो आपके पार्टनर के लिए आपने विश मांगी थी तो वो भी फुलफिल होने वाली है, ठीक है ना। तो यहाँ पे रीडिंग को हम ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। बाय।